Hi everyone, I welcome you to the way to heal यार आज की इस वीडियो में हम लोग एक notice के वारा में बात करेंगे जो notice vacant seat के वारा में बात करती है यानि कि जहां में हमें कई courses थे ऐसा देखा था आपने के 19 courses थे total जिसमें seats vacant था जिसका आज counselling हुआ है यानि कि 15th of Feb को counselling हुआ है उन्होंगा के मैं चीज़ों को बताता हूँ करें की अभी notice किया गया है कि अभी तक जो है कुछ courses जो vacant seats जहां पर था वहाँ पर अभी भी vacant seat हैं वो जो 19 courses थे जिसमें B-Walk Solar Energy था जैसे की Diplowine Yunani Pharmacy था Nanotechnology था और भी ऐसे कई courses थे B.A. Sunskirt ऐसे total 19 courses थे जिसमें बहुत सारी seat खाली थी तो उनका आज counselling हुआ है आज ही हुआ है 15th of Feb counselling हुआ है उसके वारा बात कर रहे है आगे हम लोग देखते हैं in the view of the above the competent authority has approved that the list of selected candidate against available seats to be published on or before 19th of Feb and the last date for the admission against the vacant seats will be 20 Feb 2020 देखे इसमें समझने वाली बात यह है कि list जो आएगी आपको list 19th Feb तक आ जाएगी यानी 19th Feb तक या उससे पहले मतलब 19th Feb तक list आ जाएगी हो सकता 19th को आए या एक दो दिन में आ जाए अगर मैं अपना बताऊ ना मुझे ऐसा लग रहा है कि 17-18 तक list आ जाएगी तो यार एक next देखते हैं यहां पर क्या लिकाव the aspiring students are advised to visit the university examination website that is www.jmicoe.in for any updates on the list of selected candidates देखे लिस्ट 19 से पहले तक आ जाएगी और admission का आपको बोला गया कि 20th को आपका admission हो जाएगा मतलब 20 Feb तक admission हो जाएगा तो आप देखने time बहुत कम दिया जा रहा है मतलब एक दिन दो दिन का time दिया जा रहा है अगर आप list देखना miss कर गए तो आपका admission छूट सकता है तो यह चीज़ आपको ख्याल रखने की जरूरत है आपका admission ना छूटे तो यहां पर कहा जा रहा है कि कंडिरेट को जाम या website jmicoe.in विजिट करते रहना है regularly आप जब regularly website विजिट करते रहेंगे तो आपसे कोई चीज छूटेगा नहीं और दूसरी बात आपको कोई भी notice आता है तो मैरे टेलेग्राम चैनल पर upload कर देता हूँ अपलोड करता हूँ फिर में वीडियो बनाता हूँ तो वहाँ से आपको आसानी हो जाएगी that is for today please stay connected keep growing thank you so much